नमस्कार, मैं हूं निवेदिता शुक्ला। 11 दिसंबर से संसद का शीतकालीन सत्र शुरू हो चुका है, लेकिन काम के नाम पर अभी तक सदन में कुछ भी नहीं हुआ, जिससे नाराज loksabha speaker sumitra mahajan ने सांसदों को आड़े हाथों लिया। सत्र के पहले दिन से ही विपक्ष सिर्फ हंगामे की रणनीति पर काम कर रहा है और संसद की कार्यवाही में रोड़ा बन रहा है, जिस पर सोमवार को loksabha speaker के सब्र का बांध टूट गया और उन्होंने सदन में मौजूद सांसदों को जमकर लताड़ा। सदन की कार्यवाही एक बार स्थगित होने के बाद भी जब दोबारा शुरू हुई, तब भी BJP, congress, AIADMK, TDP सदस्य अपने अपने मुद्दों को लेकर शोर शराबा कर रहे थे। congress, AIADMK, TDP सदस्य अध्यक्ष के आसन के करीब आकर नारेबाजी कर रहे थे। स्पीकर महाजन ने सांसदों की तुलना स्कूल जाते बच्चों से की और कहा कि क्या आप स्कूल जाते बच्चों से भी गैर गुजरे हो गए हैं? बच्चे मैसेज करते हैं और बताते हैं कि उनका स्कूल बेहतर तरीके से चल रहा है। वहीं sumitra mahajan ने बाहर से आने वाले शिष्टमंडल की भी बात की, जो आकर पूछते हैं कि ये आपके यहाँ हो क्या रहा है।
मैं I am sorry, मैं आज ओपनली बोल रही हूँ, कई बार बाहर के देशों के लोग भी बोलते हैं what is happening in India. कई बार मुझे मैसेज आ रहे हैं, मैडम हमारा स्कूल अच्छा चलता है। आप समझो कि हम क्या मैसेज देना चाहते हैं कि हम स्कूली बच्चों से भी गए गुजरे हो गए हैं। I am sorry, हम जिम्मेदार, लाखों लोगों ने हमें चुन के दिया है, 10-10, 15-15 लाख वोट हम पाते हैं, थोड़ा सा हम जिम्मेदारी निभाएं। Parliament is for discussion, आपको discussion हम अलाउ कर रहे हैं। मैं रिस्पॉन्सिबिलिटी लेती हूँ, मैं government को कहूंगी कि ये विषय डिस्कस करो, बट प्लीज parliament को कहीं ना कहीं एक स्टैंडर्ड मेंटेन करें, ये हाथ जोड़ के निवेदन।
आगे loksabha speaker कहती हैं कि माना ये वर्तमान लोकसभा का आखिरी पूर्ण सत्र है और आप लोगों के अपने अपने मुद्दे हैं, संसद चर्चा के लिए है और सरकार चर्चा के लिए तैयार है, लेकिन शोरगुल करके हल्ला करना ये तरीका सही नहीं है। अगर आपके पास जायज मुद्दे हैं तो मैं खुद उन मुद्दों पर सरकार से चर्चा के लिए कहूंगी। विपक्ष में बैठे लोगों के इस रवैये से न जाने सदन का कितना काम पेंडिंग पड़ा है, लेकिन विपक्ष है कि उसके कानों पर तो जू भी नहीं रेंगती और वो हल्ला करने के अलावा और कोई बात सुनने के लिए तैयार ही नहीं होता। विपक्ष को जरूरत है तो शांत रहकर अपनी भी बात कहने की और सरकार की बात को भी शांतिपूर्ण तरीके से सुनने की, जिससे सदन की कार्यवाही सही तरीके से चल सके।